वित्विहिन शिच्छक संग द्वारा आयोजित सम्मेलन में मुक्तिती के रूप में बसपा से राजसभा सांसद शतीर से चंदर मिस्र शामिल होने पहुंचे जहां उन्होंने एक जनसभा को संभोधित किया इस दोरान उन्होंने उतर प्रदेश के सत्ता पर काबिज भाजपा सरकार पर जम कर हमला बोला उन्होंने उतर प्रदेश की कानून विवस्ता पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि प्रदेश में कानून का राज समाप्त हो चुका है यूपी में लगातार हत्या लूट रेप जैसी आपराधिक वार्दातों बढ़ती चली जा रही हैं वहीं उन्होंने कुरोना संक्रमर से हुई मौतों के मामले को उठाते हुए कहा कि पीड़तों को पैसा देकर राज सरकार एसान नहीं कर रही है पीड़तों को मौाफचा सुप्रीम कोट के आदेश पर दिया जा रहा है वहीं उन्होंने कहा कि 2022 में अगर सुबे में बस्पा के सरकार आई तो बिरुजगार युवा को रोजगार दिया जाएगा आई आए उत्तर प्रदेश में कानून नाम का कोई चीज नहीं बचिये कानून का राज जिन नहीं बचा है कानून ढ़ा का राज जिन होँगार जिस तरह से खालनपूर शेयर के एक व्यापारी को उसके घतिया कर दी जाती है और किस बड़बरता से की जाती है और उसके बाद सिर्फ उसको कुछ रुपए दे करके और ये कहते हुए उनकी फैमिली को कि हम नौकरी दे देंगे क्या उससे वो वेक्टी वापस आ जाएगा और ये तो एक मामला है कितने सेकड़ों मामले ऐसे हो रहे हैं जहां पर की रोज हत्याएं हो रहे हैं बल और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं हमारे आईटी है अट तरेट जुम्धी डियूस फ्लाश